अगली खबर में बात करते हैं ग्वालियर की, जहां केंद्रीय नागरिक उड्डयन एवं इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया तीन दिवसीय प्रवास पर शनिवार को ग्वालियर पहुंच रहे हैं। वह शनिवार दोपहर तीन बजे ग्वालियर एयरपोर्ट पर आएंगे और यहां से सीधे अनुसूचित जाति समाज के सम्मेलन में पहुंचकर प्रतिनिधियों से चर्चा करेंगे। तीन दिन में केंद्रीय मंत्री सिंधिया एलिवेटेड रोड में भूमि पूजन से लेकर कई सामाजिक और धार्मिक आयोजन में भाग लेंगे। इस दौरान केंद्रीय मंत्री सिंधिया परिषद में चुनकर आए नए जनप्रतिनिधियों से भी मुलाकात करेंगे। सिंधिया दोपहर साढ़े तीन बजे श्याम वाटिका बिरला नगर में अनुसूचित जाति समाज के प्रतिनिधियों की बैठक में भाग लेंगे। इसके बाद शाम साढ़े पाँच बजे टाउन हॉल बाड़ा पहुंचकर बघेल समाज के कार्यक्रम में शामिल होंगे। कोरोना के खिलाफ लड़ाई में योगदान देने वाले सामाजिक कार्यकर्ता एवं स्वयंसेवी संगठनों के प्रतिनिधियों के लिए शाम छह बजकर पैंतालीस मिनट पर वृंदावन वाटिका गोला का मंदिर में आयोजित सम्मान समारोह में शामिल होंगे। सुबह नौ बजे भितरवार के लिए रवाना होंगे। सुबह साढ़े ग्यारह बजे चिटौली ग्राम पंचायत के अंतर्गत लखनेश्वरी माता प्रांगण में माता के दर्शन करेंगे। इसके बाद दोपहर बारह बजे चिटौली रानी घाटी मार्ग और भितरवार करहिया रोड के निर्माण की आधारशिला रखेंगे। इन दोनों सड़कों का निर्माण एमपीआरडीसी द्वारा किया जा रहा है। दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर भितरवार में जिला प्रशासन एवं राजस्व विभाग सहित अन्य संबंधित विभागों के अधिकारियों की बैठक लेकर जल जीवन मिशन व प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना सहित ग्रामीण क्षेत्र में चल रहे विकास कार्यों की समीक्षा करेंगे। भितरवार में अन्य कार्यक्रमों में भाग लेने के बाद सिंधिया शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर वापस ग्वालियर लौटेंगे और गोरखी मंदिर के दर्शन करेंगे। इसके बाद शाम छह बजकर पंद्रह मिनट पर शीतला सहाय ऑडिटोरियम कैंसर पहाड़ी पहुंचकर कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। इसी क्रम में शाम साढ़े सात बजे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सभागार में रोटरी क्लब के कार्यक्रम में शामिल होंगे। बारह सितंबर को सुबह साढ़े नौ बजे नई सड़क स्थित चंपा बाग पहुंचकर जैन समाज के क्षमावाणी पर्व में शामिल होंगे। इसके पश्चात सुबह साढ़े दस बजे से पूरी लिंक रोड स्थित केदारपुर पहुंचकर पट्टा वितरण कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। सिंधिया अन्य स्थानीय कार्यक्रमों में भाग लेने के बाद दोपहर साढ़े बारह बजे एम्पायर रिसोर्ट झांसी रोड पहुंचकर पार्टी के नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों की बैठक में सम्मिलित होंगे। सिंधिया शाम तीन बजे दिल्ली के लिए वापस रवाना होंगे।